Hello guys, welcome back to my YouTube channel study with anjali. आज हम आपको द Queen Gulnar Rival के बारे में बताने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा दोस्तों। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। This poem is written by Sarojini Naidu. ये जो poem है द Queen Gulnar Rival, वो सरोजिनी नायडू जी के द्वारा लिखा गया है। She is also known as the Nightingale of India and also known as the Bharat Kokila. जो सरोजिनी नायडू जी है उनको नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है और भारत का कोकिला भी बोला जाता है। शी बोर्न इन हैदराबाद, इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था। And her birthday celebrate as a national women day, और इनका जो बर्थडे है वो सेलिब्रेट किया जाता है as a national women day के तौर पे, ठीक है, इंडिया में। The poem began with tiredness of Gulnar queen beauty. जो poem की शुरुआत होती है वो होती है क्वीन गुलनार के, अ, ब्यूटी से थक, जो थक जाती है उसके, उससे poem की शुरुआत होती है। Gulnar is a queen of her city. Gulnar जो होती है वो अपने राज्य की स-, क्वीन होती है। She was a inspiration of beautiful queen, और ये इंस्पिरेशन होती है एक बहुत सुंदर, अम, रानी की। But she, she was very tired to her beauty, लेकिन वो अपने ब्यूटी से बहुत ज़्यादा थक चुकी होती है, या हम ऐसा बोल दें कि वो बहुत ज़्यादा उब चुकी होती है। Um, because she had no rival to give competition in beauty, क्योंकि उनके पास ऐसा कोई भी नहीं था जो उनको कंपटीशन दे सके अपनी ब्यूटी से, उनकी ब्यूटी से कंपटीशन कर सके। कोई भी ऐसा नहीं था, कोई भी राइवल नहीं था उनके पास, तो उसके लिए उनको बहुत ज़्यादा बुरा लगता था। So then she told to her king Firoz, फिर उन्होंने क्या किया कि अपने किंग फिरोज से बोला टू गिव देम राइवल। उन्होंने किंग फिरोज से बोला कि वो मेरे लिए राइवल ढूंढे। Gulnar want to someone to feel jealous of her charms. Gulnar जो क्वीन थी वो चाहती थी कि कोई ऐसा हो जो कि उनकी चार्म से, उनकी खूबसूरती से जले देखकर। Then king said to his main servant, फिर जो किंग होता है अपने मेन सर्वेंट को जाकर बोलता है to found seven very beautiful women who compete them. जो कि जो, अ, ये जो किंग होते हैं फिरोज़, वो अपने मेन जो सर्वेंट होते हैं उससे जाके बोलते हैं सात ऐसी खूबसूरत हसीनाओं को ढूँढने के लिए जो कि, अ, गुलनार को कंपटीशन दे सके अपनी ब्यूटी में और उनका राइवल बन सके। बट जब उन लोग आ गई, सेवन क्वीन आ गई, तो फिर भी जो गुलनार थी उनको नहीं लगा कि वो मेरे, मतलब मेरे से कंपटीशन कर सकती, उनको नहीं दिखा उनमें rival. But the queen Gulnar told that no one match to her beauty. जो क्वीन हुई ना वो गुलनार, वो बोली कि कोई भी मेरे ब्यूटी से मैच नहीं कर पा रही है।
अब हम आगे बढ़ते हैं। She was not satisfied with the rivalry of seven queens. जो गुलनार जी होती है वो नहीं सेटिस्फाइड हो पा रही थी कि वो उनके राइवल है seven queen. But one day Queen Gulnar two years old daughter was adorned with precious dress. लेकिन एक दिन जो होती है कि जो उनकी जो बेटी होती है जो कि दो साल की होती है, बहुत ज़्यादा सुंदर ड्रेस में लिबाज में सजी होती है जो बहुत सुंदर दिखती है। The child like a fairy in a forest, जो वो बच्ची होती है फेरी टेल की तरह एकदम फेरी जैसी परी जैसी दिखती है फॉरेस्ट के अंदर। She rush to the queen and snatch the mirror away from her hand. वो जो होती है बच्ची वो अपनी माँ के पास आती है और जो रानी के पास जो होता है मिरर वो उसको छीन लेती है अपनी मम्मी के हाथ से। Then the child quickly wore her mother hair band, और फिर अपनी मम्मी का हेयर बैंड भी निकाल लेती है, गुलनार का हेयर बैंड भी निकाल लेती है उसकी दो साल की बच्ची। सडनली अचानक with a child like move she planted happily a kiss on the mirror. फिर अचानक क्या होता है, फिर वो मूव कर जाती है, आगे बढ़ती है और अपने आप को मिरर में किस करती है। Queen Gulnar laughed like a rose. तो उस टाइम पे जो होती है, जो क्वीन गुलनार होती है वो बहुत ज़्यादा खुश होती है और बहुत हंसने लगती है और वो गुलाब की तरह खिल जाती है। Then she finally said to king, फिर वो फाइनली उसको उसमें अपना राइवल दिख जाता है और वो किंग को बोलती है, ओ king Firoz look here is my rival. फिर वो अपने किंग को बोलती है कि किंग फिरोज़ देखिए यही मेरी असली राइवल है और ये सब कोई नहीं, मैं सब में ढूंढनी चल रही थी राइवल को और मुझे मिला ही नहीं, बल्कि मेरी राइवल तो ये है मेरी बेटी। Then she realise that her daughter was the real rival of hers. फिर वो अपने आप को मतलब रियलाइज़ कर लेती हैं क्वीन गुलनार की जो मेरी राइवल है वो खुद मेरी बेटी है और और कोई नहीं। At the end poem gave to lesson to the nature of motherhood. और हमें poem के अंत में हमें ये देखने को मिलता है कि जो हमें ये लेसन देता है वो माँ के नेचर को देता है कि माँ का नेचर अपने बच्चों में ही खुश रहना होता है। और यहाँ पे क्वीन गुलनार ने वो साबित किया है जो कि वो पूरी ढूंढ रही थी राइवल, जबकि उनको राइवल अपनी बेटी में ही दिखा। तो poem ख़त्म हो चुका है दोस्तों। summary कैसा लगा? I hope you like this video को अंत तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.